So hello guys, welcome back any video again with Hidden Official. तो गाइस टाइटल और थंबनेल आप लोगों ने देख ही लिया। तो लोग आज के इस वीडियो के अंदर आप लोग को बताने वाला हूँ कि आप लोग न्यू सीजन के अंदर में मास्टर कैसे लगा सकते हो, because कि अभी के टाइम पे हम लोग का न्यू सीजन आ चुका है जो कि है सीजन नंबर 32 और आप लोग मास्टर के लिए पुश कर रहे हो, जिसमें ये वीडियो आप लोग के लिए काफ़ी काम का होने वाला है।
सही बात है।
Because इस वीडियो के अंदर काफ़ी ओपी वाला टिप्स एंड ट्रिक आप लोग को बताया हूँ सोलो का, जिससे आप लोग का काफ़ी ईजिली मास्टर लग जाएगा और काफ़ी फास्ट भी।
क्या बात, ये क्या बात करता है यार।
तो वीडियो को एंड तक देखना और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो फटाफट एक एक लाइक कर लेना अपने भाई को मोटिवेट करने के लिए, because कि ये वीडियो बनाने में तुम्हारे भाई का काफ़ी ही मेहनत लगा है। तो फटाफट एक एक लाइक कर लो और चैनल पर नहीं हो तो भाई सब्सक्राइब कर लो ऐसी ही टिप्स एंड ट्रिक के लिए, because कि इस चैनल पर ऐसे ही ओपी वाले टिप्स एंड ट्रिक मिलती रहती है जिससे आप लोग का हेल्प हो। तो फटाफट सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑल पे सेट कर लो।
भाई ने बोला करने का तो करने का।
और काफ़ी सारे भाई लोग मेरे को कमेंट में बोलते रहते हैं हिडन भाई आपके साथ गेम प्ले करना है, रैंक पुश करना है, कैसे करें। तो भाई INSTAGRAM का लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उधर जाना और मेरे को मैसेज कर देना और मैसेज के साथ साथ अपनी यूआईडी भी दे देना, जिससे मैं आप लोग को ईजिली फ्रेंड रिक्वेस्ट सेंड कर पाऊँ और आपके साथ खेल पाऊँ। तो जाओ फटाफट इंस्टा पर मैसेज कर दो।
चल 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 चल। ए, गाड़ी स्टार्ट कर।
सो हेलो को बात करते हैं टिप्स नंबर वन के बारे में, because की टिप्स नंबर वन आप लोग के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, because की उसमें मैं आप लोग को कैरेक्टर कॉम्बिनेशन बताने वाला हूँ। कैरेक्टर कॉम्बिनेशन में मैंने फर्स्ट में यूज़ करा मैक्सिम की एबिलिटी जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। उसके बाद मैंने यूज़ करा यहाँ पे मारो की एबिलिटी, उसके बाद मैंने यूज़ करा लुकीटा की एबिलिटी और एक्टिव स्किल्स में मैंने यूज़ करा यहाँ पे वुकोंग की एबिलिटी। आप लोग वुकोंग की जगह यहाँ पे के कैरेक्टर भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन मैं यहाँ पे वुकोंग यूज़ करता हूँ जो कि काफ़ी ही हेल्प करता है। अब बात करते हैं यहाँ पे लोड आउट की, जिसमें आता है हम लोग का यहाँ पे स्कैनर जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आप लोग लैंडिंग करते हो उस टाइम भी और जब हम लोग का लास्ट जोन आता है सोलो के अंदर उसमें भी आप लोग का स्कैनर काफ़ी ही काम आने वाला है। तो आप लोग स्कैनर लेके जाना, वैसे तो आप लोग को काफ़ी सारे ऑप्शन देखने के लिए यहाँ पे मिलेंगे। उसके बाद बारी आती है पेट की, जिसमें मैंने हमेशा आपको बोला है सोलो के अंदर फैल को यूज़ करना, because की काफ़ी ही हेल्प करता है लैंडिंग के टाइम। तो ओवरऑल हम लोग का लोड आउट कुछ ऐसा होने वाला है जिससे आप लोग को मास्टर करने में न्यू सीजन में काफ़ी ही हेल्प मिलेगा। सो वाले को बात करते हैं टिप्स नंबर वन के बारे में, जो कि होने वाला है हम लोग का लैंडिंग और नेक्स्ट मैप की लैंडिंग तो और भी आप लोग के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, because कि आप लोग को सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होता है लैंडिंग में नेक्स्ट मैप के अंदर, और आज आप लोग को वही बताने वाला हूँ। फर्स्ट में आप लोग कुछ ऐसा प्लेस ढूंढना जहाँ पे काफ़ी सारे बंदे आए, because की अपडेट के बाद एक अपडेट और आया था जिसमें आप लोग तीन मिनट से पहले मरते हो सोलो के अंदर तो आप लोग ईजिली रिवाइव हो पाओगे। तो वही ट्रिक आप लोग यहाँ पे यूज़ करना, कुछ ऐसा प्लेस ढूंढना जहाँ पे बहुत सारे बंदे जाए। यहाँ पे देख सकते हो मैं ब्लू जोन जा रहा हूँ और आप लोग भी ब्लू जोन ही ढूंढना, because कि ब्लू जोन में काफ़ी सारे बंदे आते हैं और फर्स्ट का किल अगर आप लोग तीन चार स्टार्टिंग का किल्स निकाल लेते हो फिर आप लोग का काफ़ी ईजी हो जाता है रैंक प्लस। वही मैं यहाँ पे करने वाला हूँ और वही ट्रिक लगाने वाला हूँ, because कि तीन मिनट से पहले मारूंगा तो ईजिली रिवाइव हो जाऊंगा और रिवाइव होकर कहीं दूर चला जाऊंगा, जिससे मेरा रैंक भी बच जाएगा, यानी कि पोजिशन पॉइंट भी काफ़ी ईजी निकालूंगा और किल भी मेरा काफ़ी ईजी निकल जाएगा।
क्या सोच है रे तेरी, मानना पड़ेगा।
सो वाले को बात करते हैं टिप्स नंबर थ्री का, जो कि होने वाला है हम लोग का किल्स। यहाँ पे देख सकते हो मेरी लैंडिंग तो काफ़ी सही हो गई है और मेरे को गन भी मिल चुका है। और आप लोग को भी लैंडिंग के बाद कोई सा भी गन मिले आप लोग लेके डायरेक्ट रश करने के लिए जाना है, because की स्टार्टिंग के किल आप लोग को लास्ट में काफ़ी हेल्प करेगा। और मैं यहाँ पे यही ट्रिक लगाने वाला हूँ, अगर मर भी जाता हूँ सोलो के अंदर तो ईजिली एक बार मैं तीन मिनट से पहले रिवाइव हो पाऊंगा और तीन मिनट से पहले मैं काफ़ी सारे किल निकाल लूँगा। यहाँ पे देख सकते हो फर्स्ट किल तो मैंने काफ़ी ईजी निकाल लिया है और बारी है सेकंड किल की। भाई इसको काफ़ी ज़्यादा मैंने एम एट टू बी से भी डैमेज दे दिया है और शॉर्ट गन से भी। अब बारी इस पर रश करके फिनिश करने की, लेकिन यहाँ पे हो जाता है थर्ड पार्टी। भाई थर्ड पार्टी से बचने के लिए मैं यहाँ पे बैकअप करता हूँ, तभी बंदे का आता है रश और इसको फटाफट यहाँ पे मैं फिनिश करता हूँ। फिनिश करके दो किल तो मेरे यहाँ पे निकल चुके हैं। बारी है थर्ड किल की। भाई एक और बंदा यहाँ पे आ जाता है, उसको भी मैं यहाँ पे फटाफट फिनिश कर देता हूँ और तीन किल स्टार्टिंग के मेरे निकल चुके हैं। और भाई तीन किल का मतलब समझ सकते हो आप लोग कितना अच्छा खासा मेरा प्लस लगेगा। और लास्ट लास्ट होते मेरे सात आठ किल तो काफ़ी ईजी निकल जाएगा अगर ऐसा रहा तो।
अच्छा।
सो वाले को बात करते हैं टिप्स नंबर फोर का, जो कि होने वाला है यहाँ पे जोन रोटेशन, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और आप लोग यहीं पे एक गलती करते हो जो आप लोग फाइट लेने रखते हो जोन के अंदर। यहाँ पे देख सकते हो मैंने फाइट इग्नोर करा फर्स्ट में, फिर मैंने जोन कवर करना स्टार्ट किया, because कि स्टार्टिंग है सीजन के और आप लोग देखते हो कि जोन के अंदर भी बंदे रहते हैं और आप लोग जोन के अंदर ही फाइट करके फिनिश हो जाते हो, तो भाई वहाँ पर आप लोग का रैंक प्लस करना काफ़ी हार्ड हो जाएगा। इसलिए आप लोग अगर जोन में फाइट करते हो तो उसको इग्नोर करो, फिर आप लोग जोन को कवर करो, फिर आप लोग फाइट निकालो, because कि जोन के सर्कल के अंदर आके आप लोग फाइट निकालोगे वो आप लोग के लिए काफ़ी ईजी हो जाएगा। और अगर आप लोग जोन के बाहर फाइट करोगे फिर आप लोग के लिए काफ़ी हार्ड हो जाएगा वो फाइट निकालना। तो समझ सकते हो ये ट्रिक आप लोग को काफ़ी ही ज़्यादा काम आएगा न्यू सीजन के अंदर में। और भाई ये जोन रोटेशन ना जरूर करना, because की काफ़ी हेल्प करे आप लोग को पोजीशन पॉइंट निकालने में भी।
सही बात है।
सो वाले को बात करते हैं टिप्स नंबर फाइव का, जो कि होने वाला है कैंपिंग। यहाँ पे देख सकते हो जोन रोटेट करके मैं जोन के अंदर आ चुका हूँ, यानी कि सर्कल के अंदर आ चुका है। बारी ये कैंप करके पोजीशन पॉइंट निकालने का, because कि मेरा किल काफ़ी अच्छा खासा निकल चुका है और आप लोग का भी काफ़ी ईजिली इतना किल्स निकल जाएगा अगर ये ट्रिक आप लोग लगाते हो जितने मैंने आप लोग को ट्रिक बताया हूँ। तो अब बारी है यहाँ पे कैंपिंग की, तो आप लोग देख सकते हो पोजीशन पॉइंट निकालने के लिए कैंपिंग करना काफ़ी ज़रूरी है, because की कैंपिंग करके आप लोग ईजिली पोजीशन पॉइंट निकाल सकते हो और अपना रैंक में ज़्यादा प्लस लगा सकते हो। तो भाई कैंपिंग जरूर करना न्यू सीजन के अंदर में, because कि ये कैंपिंग काफ़ी काम की चीज़ है और काफ़ी स्पीड में आप लोग को रैंक प्लस करवा सकता है।
अच्छा।
सो वाले को बात करते हैं यहाँ पे टिप्स नंबर सिक्स का। यहाँ पे देख सकते हो मैं एक घर में आके बैठ चुका हूँ, because कि मेरा टॉप टेन तो काफ़ी इजी निकल चुका है। बारी है भुइया की, लेकिन यहाँ पे मैं एक ट्रिक लगाता हूँ, because कि ये घर में काफ़ी सारे फाइट होते हैं। ऐसे घर में आप लोग फंस जाते हो लास्ट जोन के अंदर में, और ये हमेशा होता है आप लोग के साथ। तो भाई एक ट्रिक लगा सकते हो, सारे खिड़कियों के पास लैंडमाइन लगा देना, जिससे अगर बंदा है तो वो डैमेज हो जाए, फिर आप लोग ईजिली उसको फिनिश कर दो, because की लास्ट जोन है और लास्ट जोन में सभी भाई लोग के पास क्या होता है यहाँ पे लेवल फोर का वेस्ट, और भाई लेवल फोर का वेस्ट तोड़ना काफ़ी हार्ड होता है और उससे फाइट जीतना तो और भी हार्ड हो जाता है।
इसलिए आप लोग यहाँ पे लैंड माइन लगा देना, जिससे उसका वेस्ट भी डैमेज हो जाए, बंदा भी डैमेज हो जाए और ईजिली आप लोग उसको फिनिश कर दो भाई किल भी आप लोग को मिल जाए। तो भाई ये ट्रिक जरूर यूज़ करना और भाई यही ट्रिक अभी के टाइम पे मैं यूज़ करता हूँ सोलो में और काफ़ी सारे भैया निकालता हूँ।
क्या बात है सर, क्या बात है सर, क्या बात, ये बात है।
सो वाले को बात करते हैं टिप्स नंबर सेवन के बारे में, बिकॉज की टिप्स नंबर सेवन में आप लोग को बताने वाला हूँ कि आप लोग कैसे लास्ट जोन के अंदर ईजिली फाइट करके बुया निकाल सकते हो और अपना रैंक काफ़ी ईजी प्लस कर सकते हो। बिकॉज की बुया निकलने के बाद कितना ज़्यादा हम लोग का प्लस मिलता है वो तो आप लोग को अच्छे से पता ही है। तो बात करते हैं कैसे बुया निकालें। यहाँ पे देख सकते हो एक बंदे को तो काफ़ी ईजी फिनिश कर देता हूँ, लेकिन बाकी बात बंदे मेरे को दिखते ही नहीं है। तब मैं यहाँ पे हील फाइट करने स्टार्ट कर देता हूँ। और भाई न्यू सीजन है, कुछ नया ट्रिक लगाना जो कि ये हील फाइट, बिकॉज की फाइट से ज़्यादा ही अच्छा होता है हील फाइट, जिसमें आप लोग काफ़ी ईजी यहाँ पे निकाल सकते हो। और लास्ट जोन के अंदर भाई हील फाइट काफ़ी अच्छा होता है बोया निकालने के लिए, और यही ट्रिक काफ़ी लोग अभी यूज़ कर रहे हैं बोया निकालने के लिए। यहाँ पे देख सकते हो भाई एक बंदा बचा हुआ था और ईजिली उसको एलिमिनेट करके मैं बोया निकाल लेता हूँ। तो समझ सकते हो ये ट्रिक कितना ही काम का है न्यू सीजन में। और आप लोग यहाँ पे देख सकते हो मेरा किल भी काफ़ी अच्छा खासा किल भी निकल चुका है, यानी कि ओवरऑल ट्रिक यहाँ पे वर्किंग ट्रिक है जिससे आप लोग हर एक गेम बोया में निकाल सकते हो काफ़ी सारे किल के साथ। यहाँ पे मेरा रैंक प्लस देखते हो कितना ज़्यादा मेरे को प्लस मिला है हीरोइक के अंदर।
समझ गया।
सो आप लोग होप करता हूँ इस वीडियो से आप लोग को काफ़ी ज़्यादा हेल्प हुआ होगा न्यू सीजन के अंदर में मास्टर लगाने में। तो वीडियो को जरूर से एक लाइक करना, बिकॉज कि ये वीडियो बनाने में तुम्हारे भाई का काफ़ी मेहनत लगा है। तो फटाफट एक एक लाइक कर दो अपने भाई को मोटिवेट करने के लिए, और चैनल पे न्यू हो तो भाई सब्सक्राइब कर लेना ऐसे ही टिप्स एंड ट्रिक के लिए जिससे आप लोग का हेल्प हो। बात करते हैं, काफ़ी सारे भाई लोग मेरे को बोलते रहते हैं भाई रेगुलर वीडियोज़ लाओ टिप्स एंड ट्रिक का। तो भाई एक चीज़ बता देता हूँ, अभी मैं सोचा कि एक दिन गैप करके आप लोग को एक टिप्स एंड ट्रिक दूंगा जिससे आप लोग को काफ़ी अच्छा खासा हेल्प होगा। और भाई आप लोग को किस टॉपिक पे टिप्स एंड ट्रिक चाहिए वो भी आप लोग कमेंट सेक्शन में बता देना, जिससे मेरे को थोड़ा सा हेल्प हो जाएगा। और आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना ध्यान रखना, बाय बाय।